असलाम वालेकुम मेरे भाईयों दोस्तों और बुज़र्ग मैं इलियाश शेक आपको स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल आई एल यू इंटर्टेन्मेंट पर और जिस बाई अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि है सब्सक्राइब कर ले और बैल पेटन दर बाढ़े तक कितने के लिए आपने 12,000 क्या मांगा था हूँ वोड़ा पंदर इसमांगा था हूँ जाड़े वारा में दे दिया तो मतलब अच्छा मिल गया वजन क्या रहेगा वजन क्या रहेगा कितना वज की बात करें ना ने ज्यादा है पाई थीस किलो प्लस है ठीक है चल यह तो मेरा देख सकते हर कोने में देवनार के खुसूरत और वले प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लोगों तक शेर कीजिए अपने स्टेटस पर रखिए ताके लोग भी गर बैटे दिवनार बक्रे मंडी के मज़े ले सके देख सकते हैं यह नसल देखिए तो कमेंड कीजिए कौन सी नसल है इंशाल्ला आप लोग को समझ में आ यह पीपी आर में फुल आ गया था 25,000 दे में सेल करना है यह बनोर के बच्चे है नसीर भाई के यह तो जो भाई भी बनोर में शौक करना चाहता है इंशाल्ला आपको साल भर जो है देवनार बक्रामंडी में बनोर के बच्चे मिलेंगे तो रेट जो है आप कंफर्म कीज यहां 8,000 रुपे से लेके 15,000 रुपे के 22,000 रुपे जैसा क्वालिटी रहती है वह ऐसा रेट मिलता है और आप देख सकते हैं देवनार फिर से वीरान हो चुका है जो सजावत देवनार की वह कम हो गई है और देवनार की सजावत जो है इंशाल्ला फिर नेक्स्ट येर फ लोगत हो है अपने कुरवानियों के जानवा लेके जाओ कि है और यह शेट से पूरे हः चुके है पूरा काम होच्ट हो चुके है निकालने का यह नो यह मैशललल्ख के यह कुल्वानी के नायाब क्लेक्शन अभी भी जो है दिवनार बकरा मंडी में मौझूद है और आप लोग को दिखाऊँगा इंशालला मैं बहतरीन बच्चा ये रेखिए ये कॉलिटी रेखिए ये सब जो है दिवनार बकरा मंडी में अभी भी अवेलेबल है तो रेट जो है आप खुद आईए इंशालला और बात कीजिए और लेके जाएए मैं इद्दम एक्जेकेट तो नहीं बता पाऊंगा लेकिन इंशालला कोई कोशिश करूंगा कुछ जो है बखरों का रेट बटा सको ठीक है तो ये बड़े बच्चों का तो रेट नहीं बता है लेकिन ये देखिए बीस हजार रुपिया अ आपको उसके बीच में मिल जाएए आना पड़ेगा बारेगिन करना पड़ेगा देखना पड़ेगा आपको समझना पड़ेगा आपको कॉलिटी समझ में आ रही तो आप लेके शौक कर सकते हैं और जिस किसी भाई को भी मेरे चैनल पर वीडियो बनवानी है और मुझ से गरों का माल भी देख सकते हैं माशाएलला घरों में भी भी बहतरीन जो है नसले तयार और यह देवनार बकरामंडी मैंने कोटा का एक दो फीमेल और एक मा तीन बच्चों का शूड करके आया तो माशाएलला ऐसा है कि देवनार में आजू-बाजू ही भी बहुत भी भी ब हसाला आप Це यहां कुछिने सुनत वाला शूक किजिए इंशालला आपके घरों चाह living करें हर बच्छे इंशालाँ यहां कुछ अप लोग बंगा बकर का प्राइज बताने वाला तो विडियो को इसंसालल आक इवाल में बहुत थे इन इस पहुत इंदोर वो कट्टू के लिए लगती है विकास साल भर जो है कट्टू का माल जो है देनार वक्रामंडी से पूरिय मुंबई में सप्लाय होता है तो यहां से इंशालला प्रॉपर अप्डेट डूंगा यहां भी कुछ बकरे खड़े यह जो आगे पट्टी खड़ी है यह जो है दस हजार रुपे से मांग रहे इंशालला आईए नेगोशिबल कीजिए यह साइट डे सकते आप माशालला पूरा बाड़े खाली है यहां कुछ बकरे जो सुबह अरली आते वो सेल भी हो जाते भई तो जो जल्दी आएगा इंश से लेड करोगे तो आप माल जो है छड़े आते तो देख सकते हैं वैपारी किस तता जो है सवदे कर रहे लोग हाथ पाव धो रहे लोग जो है यहां से निकल रहे मैं आपको बता दो मंडीज में आते हैं लोग दूर से आते विचारे महनत करते और माल लेके आते यह देख आप लोग भाव करें तो इंशाललह 6,000 में भी हो सकता है आपको मिल जाए तो आसकिंग पर इस कुछ और रहे सकते हैं बड़े बड़े भेड़े देखिए 15,000 रुपे कि किसमें सो कोई भी लो तो भेड़ आपको समझ में आ रही कॉलिटी आपको समझ में आ रही तो आईए देवनार बकरा मंडी और लेके जाईए और यहां आपको साल भर इंशाललह बकरे आते रहते यह स्वार कट्टू का माल आता है कट्टू में से आपको तलाश करना रहे गाए खतम हो चुका है और अल्मूस्ट जो है यहां जो आज माल बहुत कम आया था मैं आपको बता चैसे पहले इंशाललह 66 ओर अजियास दिखा देता हूंlast जाफर भाइका माल यह पुरा माल जाफर जाः साल भर जो तो यहां कुछ देसी बच्चे वह भी बिख चुक है सीरोही है वह भी माशारला बहुत भैतरीन देखे तो यह सब बच्चे जो है आप लेके पाल भी सकते हो और मोस्ट इंपर्टन इंग यह तो आकीके के ही बक्रे है वही ठीक है और यहां जो है कट्टू वाले से यह लेते है कि देखे बुल जैसी सिंग कट्टू वालों सो यह पर्चेस करते हैं और माशालला इनका पुराना काम है और बीसो सालों से देवनार बक्रा मंडी में जो है यह सेल करते हैं यह देखिए बहतिरीन बच्चा यह मेरे ख्याल से अदंत बच्चा है लटक में देखिए तो आपको समझ में आ रहा है तो लेके शौक किजिए बाकि देवनार की अपडेट है साओधा अभी भी चालू है और अंटी साओधा कर रहे हैं तो अंटी को एक बक्राची है जो तेरा आदा चौदा हजार की रेंच का हो जो देवनार में नहीं मिल पा रहा है फिलाल जो वो बड़े रेट का है जो उनको छोटा दे रहे हो उनको समझ में नहीं आ रहा तो यह थोड़ा होता आगे पीछे इंशालला यह देखे बच्चे 4000 5000 5000 रुप्य के बच्चे ठीक है तो आपको बच्चा चीए तो भी आप आ सकते हो दोनार बक्रा मंडी बाकि माशालला यह मंड फीमेल के जो है तीन दूदे तीन दूद वाली फीमेल तो आगे चलता हूँ इंशाललह ये भेड़ है कुछ और ये यह भी फीमेल का लॉट है चार नक चार है और यह 8000 उपह से लॉट था ये देखिए फीमेल खड़ी यह 9000 यह पूरा लॉट है 10,000 उपे का तो जैसा आप आओगे जितना बड़ा लोगे छोटा लोगे वैसा रेट मिल जाएगा कॉलिटी के तो बहुत अलगी पूरा कट्टू का माल है और साल भर इंशालला इदा जो है देवनार बकरामंडी में माल मुलेगा यह देखिए बच्चों का लॉट यह पांच बच्चे का लॉट है यह अच्छी हजार उपे सिंग को देने तो जो इंट्रस रखता है भाई बच्चे लेने के लिए वह आ सकता है दिवनार बाकी कॉलिटी की बात करें एक्स्टीम कॉलिटी नहीं मिलेगी आपको मैं बता दू और यहां जो आपको नॉर्मल कॉलिटी का ही माल नहीं है चलते है यह देखिए तो यह पूरे जो बाड़ है मैं आप लोगा बता दू यह निजाम भाई का बाड़ है और यह निजाम भाई का मेरे खैल से गाऊं से माल यह था आओ इदर आके उन के भाईयों। भी बार्गनिंग करना पड़ेगा एंगे फीमेल बहतरी ने अच्छी लेंद कि अच्छी तो ये लोड़ ये देखे माशिएलल्ह छोटे बच्चे ये और बहुत ही माशियाल्लह खुष्चूट है इनके कान में गुलाबी पन भी है आखों में कजला भी है बहुत खुष्ष चले के इंशालला यह देखिए एक इंडिकेटर बंद है और यहां पुरा सन्नाटा ही सन्नाटा मिलेगा विकोस ज्यादा माल जो है दिवनार बक्रा मंडी में नहीं आया है उसका भी रीजा ने हर एक के घर में अलहम्दुलिल्ला कुर्बानी हुई है और गोश मौजूद है तो जैसा सेलिंग बढ़ेगा वैसा वैसा माल आएगा तो चलते हैं आगे तो देख सकते हैं आप के अंधेरा होने को आ चुका है और अल्मोस मगरिब की अजान भी हो सकती है कुछी देर में हो जाए तो चलूँगा इंशालला नमाज भी पढ़ लूगा मैं और चलते चलत देवनार बकरा मंडी में आते हैं और यहां से जो है और सप्लाइ होते हैं पूरे मुंबई में तो यह सब लीगल प्रोसेस है अलहमदुल्ला लोग फॉलो कर रहे हैं तो यह भी देख सकते हैं यह जानवर बहतरीन देखो तो कैसे लग रही है आपको कॉलिटी अभी भी ज कैसी लग रही है चीज कैसे लग रही है और आप लोग जो है देवनार बकरा मंडी में यह सी कॉलिटी को कितना देखना पसंद करते हो तो प्लीज आप लोगों तक शेयर करना यह कॉलिटी यह देखो माशाला बड़े बड़े बहतरीन जानवर तो यह था मेरा काम जो मैंन निकालते हैं आप लोग के लिए वीडियो बनाते हैं और कंटीनी माशाला देवनार की अपडेट्स आप लोग को मेरे हैं दुआ में याद रहे किए सब्क्राइब कीजिए शेयर कीजिए चलिया अल्ला हाफीज